तो यहाँ पे शाम का टाइम है और आज शाम को लास्ट डे हम लोग का है। कल हम लोग बस निकलने वाले हैं यहाँ से, क्योंकि अगर आप लोगों ने हमारा पहले का ब्लॉग देखा है तो ये हम लोग गांव आए थे, गांव में पूजा थी। तो यहाँ पे शाम को हम बना रहे थे यहाँ पे गोलगप्पा, pani puri भी इसे बोलते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो घर बाज़ार में जो मिलता है ना चिप्स वाला, उसी का हम बना रहे थे। बहुत ही आसानी से बन जाता है, बस घर पे आलू का मिश्रण बना लो, उसके बाद यहाँ पे पानी, pani puri का पानी, और उसके बाद उसको तल कर आराम से घर पे फ्रेश खा सकते हैं। तो यहीं पे बना रहे थे क्योंकि यहाँ पे आते हैं तो सबको, सब लोगों को भी बनाकर खिला देते हैं और अच्छा भी लगता है। मम्मी पापा लोग भी सब लोग खा लेते हैं। तो बस सारा तल चुका है, उसके बाद सब लोगों को एक बार तल लेंगे, उसके बाद सब लोगों को एक बार बैठा कर खिलाते हैं। बहुत ही अच्छा लगता है सबको खिलाने मुझे। और जब भी मैं यहाँ आती हूँ और दादाजी भी, हमारे दादाजी भी बहुत ही प्रेम से खाते हैं ये वाला। तो बस pani puri बनकर तैयार है, तो सब लोगों को खिला देते हैं। हेलो फ्रेंड, मैं कविता वर्मा एक बार फिर से आप लोगों का हमारे चैनल में स्वागत है। तो फ्रेंड्स कैसे आप सब? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे, हम लोग भी बहुत अच्छे हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं ज्ञान का दादी घर में लास्ट डे है और ज्ञान रेडी होकर अभी यहाँ पे खेल रहा था। तो देख सकते हैं यहाँ पे एक ट्रंक रखा हुआ था, उस पर ज्ञान बैठकर फिर उस पर बैठता था, फिर नीचे उछलता था। तो बस यही सब प्रैक्टिस कर रहा था ज्ञान। तो मैं उसे डांट भी रही थी कि चोट लग जाएगा बाबू, लेकिन उसे मज़ा आ रहा था। वैसे मतलब ये सब चीज़ एक्टिविटी भी करता है तो सही है, क्योंकि बार बार बच्चा हमेशा लेटे हुए रहना वो भी सही नहीं है। खुद से उठकर वो ऊपर ट्रंक पर बैठने की कोशिश करता था, उसके बाद फिर नीचे मतलब कि खेलने की कोशिश करता था। तो हम उसे करने दे रहे थे, बस देख रहे थे। तो यहाँ पे हम लोगों की हो रही थी पैकिंग। हम लोग बस आए थे, पूजा था घर पे, तो पूजा पाठ सब हो गया था। उसके बाद फिर हम लोग को आज यहाँ से निकलना है, फिर हम लोग को घर चलना है। और उसके बाद देख सकते हैं सब हम तीनों यहाँ पे तैयार होकर बस गाड़ी का वेट कर रहे थे। गाड़ी को आने में थोड़ा सा दस से पंद्रह मिनट अभी टाइम है, इसलिए यहाँ पे बैठ के बस सामान जो पैक भी किए थे वही सब बस देख रहे थे, चेक कर रहे थे। तो बस अब थोड़ी देर में ही हम लोग निकलने वाले हैं। और ज्ञान का तो अभी तक मन नहीं भरा है दादी घर से। तो यहाँ पे हम लोग रेडी हो गए। तो जाने का तो बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा है, क्योंकि घर पे आते हैं तो यहाँ पे मम्मी पापा और दादाजी सब लोग पूरा परिवार एक साथ हो जाते हैं, तो बहुत ही अच्छा लगता है सब लोगों के साथ में रहना। पर मजबूरी भी हो जाती है, क्योंकि ज्ञान के पापा का स्कूल होता है, उनको नाश्ता खाना ये सब का दिक्कत हो जाता है और फिर जाना भी ज़रूरी है, क्योंकि वहाँ पे रहते हैं तो खाना पीना भी बनाते हैं सही से, और यहाँ पे रहने के बाद फिर उनको भूखा जाना पड़ता है। मतलब सही बनाते हैं लेकिन टाइम पे नहीं बनाते हैं, तो बस इसलिए ज़्यादा रह भी नहीं पाते हैं। बस ज्ञान को तो बिल्कुल भी जाने का मन नहीं था, बिल्कुल भी तैयार नहीं हो रहा था। जब उसको समझाया कि चलो दस दिन बाद फिर आएंगे, तो फिर देख सकते हैं बैग लेकर, अपना बैग खुद से लेकर निकल रहा था। तो ज्ञान को तो बिल्कुल भी मन नहीं था कि वो जाए यहाँ से। वैसे दादी घर में आने के बाद ज्ञान को होता है क्या, मतलब कभी दादा बाहर लेके गए, कभी दादी बाहर में घूमने का इसको मौका मिल जाता है। और वहाँ रहता है तो ज़्यादा तो घूमता नहीं है, बस थोड़ा बहुत बाहर में हम ही निकालते हैं, या फिर ज्ञान के पापा थोड़ा बहुत बाज़ार ले जाते हैं ज्ञान को, तो बस यही घूम पाता है। क्योंकि मतलब हर समय बच्चे को बाहर में रखना मतलब घर का काम करना मतलब पॉसिबल नहीं हो पाता है ज़्यादातर, क्योंकि घर का भी काम हो जाता है, बाबू का एक्सरसाइज, बाबू का सारा रूटीन और उसके बाद बच्चे को घुमाना फिराना और ज्ञान थोड़ा सा बड़ा भी हो गया है तो अब उसको गोदी में लेकर भी आने जाने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है। तो बस गाड़ी आ चुकी थी और हम लोग अब निकलने वाले हैं। तो यहाँ पे बस जो घर के देवी देवता हैं सबको प्रणाम कर लें। वैसे मैं तो बराबर आती रहती हूँ क्योंकि घर है और मम्मी पापा भी रहते हैं तो हमेशा आते जाते रहना चाहिए। गाँव वाला घर बहुत अच्छा लगता है आने जाने में। बस अब निकलते हैं तो देख सकते हैं ये लोग भी तैयार हो गई है, सब लोग निकल रहे हैं, मम्मी को प्रणाम कर रहे थे और यहाँ पे मैं बैठ गई थी बस गाड़ी में। उसके बाद यहाँ पे ज्ञान को देख सकते हैं, ज्ञान अभी भी कह रहा था कि मैं बाद बाद में आऊँगा, माँ मुझे उतार दीजिए, मैं दो दिन बाद आऊँगा। लेकिन फिर ज्ञान की मेडिसिन और एक्सरसाइज वगैरह मम्मी से नहीं हो पाता है तो बस मैं इसलिए मैं ज्ञान को नहीं छोड़ती। वो तो अब रहने के लिए तैयार हो जाता है कि मैं रह लूँगा, लेकिन मुझे भी ध्यान लगा रहता है, ज्ञान को एक्सरसाइज करवाना होता है, उसकी सारी मेडिसिन ये सब मम्मी से नहीं संभल पाएगा, क्योंकि मम्मी की भी तबीयत ख़राब रहती है तो बस इस कारण है कि नहीं छोड़ पाते हैं। और मम्मी भी तो बराबर आते ही रहते हैं मतलब सप्ताह में एक दो बार हम मम्मी भी आ जाती है या फिर हम लोग भी महीने में एक दो बार आ ही जाते हैं तो बस ज़्यादा पता नहीं चलता कि हम लोग दूर रह रहे हैं। तो इस बार भी पूजा पाठ हो गया है तो बस हम लोग निकल रहे हैं और तीनों लोग बैठ गए हैं और ज्ञान के पापा बस आएँगे थोड़ी देर में। वो लोग ज्ञान के पापा बाइक से आ रहे हैं और हम तीनों बस यहाँ से निकल रहे हैं रिक्शे से। तो देख सकते हैं ये हमारी छोटी देवरानी, ये अभी नई थी इसलिए गांव, जब तक गांव में थे थोड़ा सा घूंघट डालना पड़ता है, क्योंकि हम लोग भी जब नए थे तो इतना बड़ा घूंघट निकालते थे, अब तो थोड़ा सा मतलब ज़्यादा लंबा घूंघट नहीं निकालते, लेकिन ये अभी नई है तो इसको निकालना पड़ रहा है। हमारे गांव का रिवाज है तो अच्छा भी लगता है, क्योंकि हर जगह तो ये सब नहीं मिल पाता है। जहाँ हम लोग रह रहे हैं वहाँ कोई मतलब बंदिश नहीं है कितना बड़ा घूंघट रखना है। गांव में जाते हैं तो ये सब अच्छा भी लगता है। तो यहाँ पे आ गए थे घर और यहाँ पे देख सकते हैं ज्ञान के पापा लेके आए हैं। यहाँ पे कुछ सब्जी लाए थे तो वही सब देख रहे थे और बिस्किट लाए थे। ये चाय में बिस्किट बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। तो बस <clears throat> सब लोग बिस्किट खा रहे थे। यहाँ पे बाबू रो रहा था तो दोनों आँख में इसके आंसू देख सकते हैं। बिस्किट के लिए ही रो रहा था, बिस्किट का प्लास्टिक बार बार पटक रहा था तो वही उठा लिए हैं तो बस रोने लगा। और आने के बाद सब लोग यहाँ पे घर पे बनाए थे मछली। तो बस यही आज का डिनर है। और सब लोग आते आते दोपहर हो गया था तो चलते हैं ज्ञान के पापा को खाना खिला लेते हैं। और खाना खिलाने के बाद फिर नेक्स्ट, ये नेक्स्ट डे का वीडियो है, हम लोग रेडी हो गए थे। और यहाँ पे देख सकते हैं हमारे घर का बगान, हम लोगों ने, हमने पहले ब्लॉग में डाला था, छोटे छोटे में पपीता का पेड़ लगाए थे। तो आज ये पपीता का पेड़ देख सकते हैं कितना बड़ा हो गया। बहुत खुशी होती है कि हम खुद अपने हाथों से लगाएं और इसमें फल देने लगा, बहुत ही खुशी हो रही है देखकर। तो देख सकते हैं इतना सारा फल हो रहा है। पहले तो पपी पत्ता जो है पूरा पीला हो गया था, मुझे लग रहा था कि नहीं लग पाएगा, लेकिन देख सकते हैं बहुत ही अच्छा। चलिए अच्छा भी है ज्ञान के लिए, बहुत हेल्दी भी है, ज्ञान खाता भी है। अब ज्ञान के लिए तो बगान में ही उग गया है। तो बस वैसे डॉक्टर्स भी ज्ञान को बताए हैं पपाया खिलाने के लिए कि जिन बच्चों में कब्ज की शिकायत होती है पोटी टाइट होता है और बहुत ही दर्द महसूस होता है। तो डॉक्टर्स बोले हैं कि इस तरह का आप रोज़ पपाया खिलाइए तो अच्छा रहेगा। तो तो यहाँ पे फिर से आ गए थे मॉल। आप लोगों को लग रहा होगा कि हम लोग बार बार मॉल यहाँ पे ही इसी जगह पे क्यों आ रहे हैं। तो अगले बार भी हम देख के गए थे तो ये वाला फ्लावर मुझे बहुत अच्छा लगा था। तो मुझे लग रहा था कि मैं ले लूँ, लेकिन थोड़ा सा रेट बहुत हाई था तो बस वही देख रहे थे। और कुछ सामान भी बहुत ज़रूरी था लेना मतलब कुछ छूट गया था तो वही वापस आए थे लेने के लिए। तो यहाँ पे थोड़ा सा फ़ोटो शूट कर रहे थे हम लोग अच्छा लग रहा था यहाँ का। तो फ़ोटो सब खींच लिए थे और बाबू को, बाबू के लिए कुछ सामान लेना था तो उस दिन छूट गया था, नहीं ले पाए थे, इसलिए इस दिन आए हैं। और हमारी देवरानी को थोड़ा सा हेयर कटिंग करवाना था और हमें भी आईब्रो बनवाना था तो वो इसलिए हम लोग थोड़ा सा पार्लर भी जाने वाले हैं। तो बस मॉल से निकलने के बाद यहाँ पे आज खाने वाले हैं गोलगप्पा, क्योंकि गोलगप्पा सबका फेवरेट है। तो आज बस सिंपल सा गोलगप्पा भी ही खाकर हम लोग निकलते हैं, क्योंकि जल्दी जाना है इस बार। बाबू को छोड़ के आए हैं और ज्ञान के पापा को भी मार्केट निकलना है तो बस इसलिए सवेरे आकर बस जल्दी से चलते हैं यहाँ से। और देख सकते हैं बाबू को, ये भी गोलगप्पा खा रहा था तो हम लोग यहाँ पे खाए थे तो बाबू को यहाँ पे बैठाए थे। तो देख सकते हैं कितना इसे तो इसे मज़ा आ रहा था। ज्ञान भी बोल रहा था कि मुझे भी जाना है। तो हम बोले, ठीक है, अगली बार इसको नहीं लेके आएँगे, तुमको लेकर आएँगे। तो मान गया, खुश हो गया कि चलो अगला बार ये नहीं जाएगा, ये छोटा बाबू नहीं जाएगा, हम जाएँगे। तो ये देख रहे हैं कितने मज़ा से बाबू खा रहा है, यहाँ पे गोलगप्पा का पापड़ खा रहा था बैठ के। तो बस हम लोगों का मार्केटिंग हो गया है, बस अब चलते हैं पार्लर, क्योंकि पार्लर से जाएँगे तो पार्लर में भी एक घंटा लग ही जाता है, क्योंकि हेयर कटिंग करवाना है, सबको आईब्रो बनवाना है। तो बस वहाँ से निकलने के बाद फिर चलते हैं हम लोग घर।
शहीद हो गया।
तो पार्लर में बाबू को बहुत मज़ा आ रहा था, वो भी चेयर पर बैठकर उसको झुला रहे थे तो बहुत खुश था। तो आ गए थे हम लोग पार्लर से तो और यहाँ पे लेके आए थे चाउमीन और बर्गर। वहाँ पे इस बार कुछ नहीं खाए क्योंकि जैसा कि हम बताए थे कि हमें जल्दी आना था तो इसलिए बस जल्दी से काम ख़त्म हुआ और जल्दी से बस घर पे ही लेके चले आए हैं और घर पे ही सब लोग खा रहे थे तो ज्ञान को भी यहाँ पे खिला देते। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को हम करते हैं यहीं पे एंड। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कर लीजिएगा हमारे चैनल को, ताकि आप।